Hello friends, welcome to science magnet. दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी? आई होप सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। दोस्तों नर्वस सिस्टम की एक क्लास हो चुकी है, ये है class number two, part number two. अपनी क्लास जो होती है वो दोपहर एक बजे होती है, लेकिन दोस्तों आज मुझे किसी काम की वजह से मैं नहीं मतलब आपकी क्लास ले पाया एक बजे, इसलिए थोड़ा सा लेट करिए। दो बजे मैंने आप लोगों की क्लास स्टार्ट करी है आज ये, है ना, और उसका नोटिफिकेशन भी मैंने आप लोगों को डाल दिया था। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं नर्वस सिस्टम यानी तंत्रिका तंत्र का पार्ट नंबर टू। देखिए दोस्तों पिछली क्लास में हम लोग कहां तक पढ़ चुके थे, मैंने आपको बता दिया था कि जो हमारा ब्रेन है उसके तीन पार्ट होते हैं, फोर ब्रेन, मिड ब्रेन और हिंड ब्रेन। मैंने आपको यह भी बताया था कि जो हमारा फोर ब्रेन होता है ना उसके तीन पार्ट होते हैं, अग्र मस्तिष्क जो है ना इसके भी तीन पार्ट होते हैं। क्या मैंने बताया था क्या सेरेब्रम यानी प्रमस्तिष्क, एक मैंने आपको बताया था थैलेमस और एक मैंने बताया था आपको हाइपोथैलेमस। तो इसमें से हम लोग क्या पढ़ चुके थे जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। दोस्तों मैंने आपको इसमें थैलेमस के बारे में बताया था। क्या काम था थैलेमस का? मैंने आपको बताया था कि सर हमारे पास में पांच सेंसरी ऑर्गन्स होते हैं, उनमें से तीन सेंसरी ऑर्गन को कौन कंट्रोल करता है बताइए? थैलेमस करता है। बात क्लियर है क्या? बताओ, यहां तक क्लियर है? चलिए अब आज हम लोग बात करेंगे दोस्तों सेरेब्रम यानी प्रमस्तिष्क की। दोस्तों सेरेब्रम के बारे में मैंने आप लोगों को दो चीज बताई थी, बताई थी क्या दो चीज बताओ? अरे क्या मैंने आपको दो चीज बताई थी क्या? सेरेब्रम की मैंने आपको बताया था कि जैसे दोस्तों fore brain, mid brain, hind brain में से सबसे बड़ा कौन सा है? फोर ब्रेन है ना। फोर ब्रेन के भी तीन पार्ट है दोस्तों, उसमें से सबसे बड़ा पार्ट कौन सा है आपका? सेरेब्रम है, प्रमस्तिष्क है। ये इतना बड़ा है कि ब्रेन का टू थर्ड पार्ट आप लोग मानो आपका क्या है, हमारा सेरेब्रम ही है, प्रमस्तिष्क ही है। ठीक है, मैंने आपको एक बात और बताई थी कि सेरेब्रम दोस्तों हम, आ, का काम क्या है, जो हमारी इंटेलिजेंसी होती है ना, बुद्धिमत्ता, जैसे हम लोग बोलते हैं यार ये व्यक्ति ज्यादा इंटेलिजेंट है, ये कम इंटेलिजेंट है, तो बेसिकली जो इंटेलिजेंसी होती है किस पे डिपेंड करती है? सेरेब्रम यानी प्रमस्तिष्क पे। और तीसरा एक चीज आप लोग ध्यान रखिएगा दोस्तों, मेमोरी यानी याददाश्त के लिए कौन इंपॉर्टेंट है याददाश्त के लिए? सर ये आपका सेरेब्रम यानी प्रमस्तिष्क ही इंपॉर्टेंट है। क्लियर है क्या?
क्लियर है क्या? चले आगे, कोई समस्या, कोई दिक्कत? तो ये तीन पॉइंट आप लोगों को सेरेब्रम के बारे में ध्यान आप लोगों को रखना है। अब दोस्तों सेरेब्रम में मैं एक चीज आप लोगों को बताना चाहता हूं, ये तीनों पॉइंट लिख लिए आपने, नहीं भी लिखे हैं तो कोई बात नहीं, अभी मैं आपको लिखवा दूंगा। मैं एक डायग्राम बनाने जा रहा हूं आप लोगों का, ठीक है। चलिए दोस्तों ये डायग्राम मैं आप लोगों को बनाने जा रहा हूं, डायग्राम को आप लोग ध्यान से देखिएगा, है ना। जैसे मान लो, मान लो, मान लो ये आपका सेरेब्रम है, मान लीजिए दोस्तों ये आपका प्रमस्तिष्क है, ठीक है क्या, ये मान लो आपका सेरेब्रम है यानी प्रमस्तिष्क है। एक चीज आप लोग ध्यान रखिएगा दोस्तों, सेरेब्रम में है ना, प्रमस्तिष्क में टोटल पांच पार्ट होते हैं, मतलब एक पांच सेक्शन बोल सकते हो, पांच लोब बोल सकते हो, ठीक है। अ, चलो आ, मैं दूसरी तरीके से समझाता हूं वरना आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे। देखो जैसे मान लीजिए ये आपका सेरेब्रम है, प्रमस्तिष्क है, ठीक है, ठीक है। आ, दोस्तों इसमें टोटल है ना पांच खंड पाए जाते हैं, पांच खंड पाए जाते हैं। देखो ध्यान से आप लोग समझना, कुछ भी आप लोगों का ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन मैं आपको समझा रहा हूं इंपॉर्टेंट क्या है जो एग्जाम में पूछता है, इसके बारे में तीन बातें वो मैंने आपको बताई। अभी बस प्लीज मेरी बात को ध्यान से समझना। सेरेब्रम के अंदर दोस्तों अलग-अलग सेक्शन होते हैं, अलग-अलग लोब्स होते हैं। जैसे ये एक लोब है, ये एक लोब है, ये एक लोब है, ये एक लोब है, लोब का मतलब खंड, और ये एक लोब है। तो बेसिकली पहले मैं आपको बताता हूं कि ये जो आप लोग ये देख पा रहे हो ना, चार लोब, एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला। तो अगर आप लोगों को बोला जाए कि दोस्तों ये चार लोब जो होते हैं इनके नाम क्या है, इनके काम क्या है, पहली बात तो ये दोस्तों जो ये वाला लोब है ना, इसका काम बताऊं क्या है, इस वाले लोब का काम बताऊं क्या है, इसका काम सिर्फ एक ही है, जो भी मेमोरी होगी ना वो आपकी कहां पर स्टोर होती है, वो इस वाले लोब में होती है। जो भी मेमोरी स्टोर होती है ना, मेमोरी स्टोर रहती है। क्या आपको कोई मेमोरी स्टोर है क्या? हाँ सर मुझे बचपन की बात पता है कि एक बार मैं स्कूल में गया था, यहां पर है ना टीचर ने मुझे खड़ा कर दिया था, या मान लो टीचर ने मुझे कुछ अवार्ड दिया था। आपको कुछ मेमोरी याद है क्या? जैसे हाँ मुझे सर कल का भी याद है कि कल मैं रात को आया था कहीं पर बाहर घूम के, फिर मैंने टीवी देखी, फिर मैंने सर पढ़ाई करी। तो ये जो मेमोरी आपकी स्टोरेज होती है ना वो इस वाले पार्ट में होती है। अभी इसका नाम बताऊंगा, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। पहले दोस्तों इन चार लोब के बारे में आप लोग समझिए, चारों के नाम क्या है। सर हमारी ऐप में रिकॉर्डेड क्लास नहीं चल रहा है, मंजेश यादव जी या कोई भी बच्चा अगर कोई दिक्कत हो इस नंबर पर संपर्क कर लो, ठीक है। समझ में आ गई बात को? Seven three seven four zero one nine four three seven.
चलो आ जाओ। तो पहले हम लोग बात करते हैं दोस्तों सेरेब्रम के बारे में, मैंने आपको बता ही दिया, ये, अ, टू बाय थर्ड पार्ट है, इंटेलिजेंट पार्ट है। दोस्तों जो भी मेमोरी आप लोगों की होती है ना, वो बेसिकली इसी, इसी के द्वारा कंट्रोल होती है। देखो दोस्तों ध्यान समझो, सेरेब्रम जो है ना आप लोगों का, प्रमस्तिष्क जो है ना, ये ऊपर का देख पा रहे हो ना, ये, ये जो ये पूरा का पूरा सेरेब्रम है। सर मैं डायग्राम में कंफ्यूज हो जाऊंगा, आप तो सर इसी वाले में बताओ, ये बिल्कुल एक सही तरीका लग रहा है, ठीक है। तो जैसे देखो दोस्तों, आप लोग सामने देख रहे हो है ना, इस साइड देख रहे हो आप, तो आपका इस सेरेब्रम है, ये प्रमस्तिष्क है, इसमें चार सेक्शन है, एक दो तीन चार। तो दोस्तों ये जो आगे वाला है ना, ये वाला, ये वाला, इसको आप लोग बोलते हैं फ्रंटल लोब, शॉर्ट में लिख दो एफ एल। बस आप लोग लोब के नाम याद रखो, बिल्कुल भी टेंशन ना लेना है। क्लियर है सर? मैंने अभी ये कोर्स परचेज किया है, फिजिक्स रिकॉर्डेड नहीं मिल रहा है। फिजिक्स शुरू, क्या फिजिक्स दोस्तों फिजिक्स अभी शुरू नहीं हुआ है, अभी हमने केवल केमिस्ट्री पढ़ा है, Biology आप लोगों का पढ़ा है, और जब आपका Biology हो जाएगा फिर फिजिक्स स्टार्ट करेंगे, ठीक है। आप निश्चिंत रहिए, एग्जाम से एक महीने पहले आपका सिलेबस पूरा अच्छे से हो जाएगा, ठीक है। क्लियर? आ जाओ दोस्तों, फ्रंटल लोब है, जस्ट इसके नीचे जो लोब है इसका नाम क्या है, टेम्पोरल लोब है। ओके सर। दोस्तों इस वाले लाभ नाम, इस वाले लोब का नाम है पैरिटल लोब और इस वाले लोब का नाम है ऑसिपिटल लोब। तो बस अगर आपको बोला जाए कि सेरेब्रम में जो कुल मुख्य चार लोब्स है, देखो एक का तो काम ही क्या है, केवल मेमोरी स्टोर करना। तो आप लोग बोलोगे कि ये जो चार लोब है उनके नाम क्या है, एक का नाम क्या है दोस्तों, बोल के बताओ, फ्रंटल लोब। एक का नाम क्या है, पहले का नाम फ्रंटल लोब हो गया, फ्रंटल लोब के बाद में ये जो जस्ट इसके नीचे होता है वो होता है टेम्पोरल लोब। दोस्तों फ्रंटल लोब के जस्ट पीछे होता है आपका पेरिटल लोब, और पेरिटल लोब के जस्ट नीचे जो होता है ना वो होता है ऑसिपिटल लोब। अब आप लोग बोलोगे कि सर इन लोब का क्या काम है, इनसे क्या-क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, आइए मैं आपको बताता हूं। देखो दोस्तों फ्रंटल लोब आपका ये काम करता है, जैसे मैंने आपको क्या बोला, अब आपको दिख रहा है, देखो इस वाले डायग्राम में अच्छे से दिख रहा होगा, ये आपका पूरा का पूरा सेरेब्रम है, पूरा का पूरा प्रमस्तिष्क है ये, ठीक है। तो इसमें सेरेब्रम में भी चार पार्ट है। एक दोस्तों ये फ्रंटल लोब अब दिख गया, ये आपका पेरिटल लोब, ये आपका टेम्पोरल लोब, ये आपका ऑसिपिटल लोब। अब समझ में आ गया लोब बेसिकली क्या है, इस ब्रेन के अंदर अलग और और पार्ट है छोटे छोटे। क्लियर है क्या? मैंने आपको बताया था सेरेब्रम क्या काम करता है। सर सेरेब्रम जो भी हमारी इंटेलिजेंसी होती है, मेमोरी होती है, ये सब सेरेब्रम के द्वारा कंट्रोल होती है। ये तो मैंने आपको मुख्य दो फंक्शन बताए, लेकिन दोस्तों और भी आप लोगों के छोटे छोटे फंक्शन है। जैसे दोस्तों बहुत व्यक्तियों को कुछ सेल्फ अवेयरनेस रहती है क्या, कि हाँ यार मैं अवेयर रहूं यार, क्या सही है क्या गलत नहीं है, क्या गलत है, बाकी को समझाना पड़ता है भाई तू ऐसे मत कर, जैसे मेरे जैसे को आपको समझाना पड़ेगा, सही में मेरी अवेयरनेस बहुत कम है कि नीरज सर ये कोर्स लॉन्च करो, आप मुझे, मेरे को टीम बताती है, मतलब मैं सही में बुद्धू हूं, बहुत बड़ा बुद्धू मैं, बस मैं हाँ अच्छे से पढ़ा सकता हूँ, मैं सारा काम है, लेकिन अवेयर नहीं है कि यार अपन क्या कर सकते हैं, मतलब समझ रहे हो। मैं जनरल लाइफ में भी दोस्तों मैं आपको बताऊं, मेरी डिसीजन लेने की जो क्षमता है जो वो है ना, बहुत खराब है, बहुत खराब है मेरी, सीरियसली। मतलब मेरी इतनी खराब है, मैं क्या बताऊं, आप हंस-, हंसोगे आप, है ना। मैं सीरियसली बोल रहा हूं, मुझे पढ़ाने के अलावा कुछ नहीं आता। ओवरऑल में देखोगे ना, एक खेलने में बहुत मजा आता है क्रिकेट वगैरह में, लेकिन जो मेरी वो है ना डिसीजन लेने की जो कैपेसिटी है ना दोस्तों, बहुत बेकार है, है ना। जैसे आप, आप सबकी बहुत अच्छी होगी कि सर मैं क्या करूं क्या नहीं, हो सकता है आपको पढ़ाई में डाउट है, वो अलग चीज है यार, वो तो आप लोग पूरी नई चीजें सीख रहे हो, फिजिक्स केमिस्ट्री Biology, लेकिन डेली लाइफ में आप इतना कंफ्यूज नहीं रहते होंगे। जैसे भाई बस अब, अब आप, मैं मान लो किसी रेस्टोरेंट में चला गया ना, वहां पर मैं सोचू यार क्या ऑर्डर करूं, जैसे मान लो कुछ ऑर्डर कर दिया, मान लो आलू मटर की सब्जी ऑर्डर कर दी, तो अरे यार भैया एक काम करो यार, आप तो वो कर दो, आलू मटर की जगह ये कर दो, फिर अरे यार वो ही करा लेते यार, मतलब समझ लो इस टाइप का रहता है, ठीक है। तो सब व्यक्ति जो आप हो ना, आप में सब में अपने में कुछ ना कुछ पॉजिटिव है, कुछ नेगेटिव है, तो आप अपने पॉजिटिव को पहचानो। ऐसा नहीं है कि सर मैं स्टूडेंट हूं, मेरा अभी तक सिलेक्शन नहीं हुआ तो मेरे में कुछ भी अच्छी चीज नहीं है, बहुत अच्छी चीज है और सिलेक्शन होगा, ये एक्चुअली ये किसी को भी नहीं आती, आप सभी के लिए नहीं है ये चीज, ठीक है। आ जाओ प्लीज मेरी बात को ध्यान से समझो। तो दोस्तों सेल्फ अवेयरनेस के लिए स्पीच आप लोग जो देते हो, कोई अच्छे से स्पीच दे पाता है, कोई नहीं दे पाता, किसी का बिहेवियर क्या होता है, किसी का नहीं हो, क्या होता है। तो दोस्तों सारा ये चीजें होती है ना, स्पीच बिहेवियर, ये फ्रंटल लोब के द्वारा आप लोगों की डिसाइड होती है। लेकिन क्या सर मुझे ये पढ़ना है क्या? दोस्तों नहीं, मैं आपको टू बी ऑनेस्ट बताऊं नहीं पढ़ना, जस्ट मैं आपको जानकारी के लिए बता रहा हूं कि हमारे जो चार लोब है ना, चारों के अलग-अलग काम है। फ्रंटल का अलग है, पेरिटल का अलग है, है ना, आप लोगों का ये क्या बोलते हैं टेम्पोरल का अलग है, ऑसिपिटल का अलग है। तो सर मैं क्या ध्यान रखूं? आप तो बस एक चीज ध्यान रखिए, जो मैंने आपको सेरेब्रम के बारे में तीन चीजें बताई है, प्रमस्तिष्क के बारे में जो मैंने तीन चीजें बताई है वो मैंने आपको क्या बताया है, इंटेलिजेंसी दोस्तों, दूसरा मेमोरी, तीसरा आपका लार्जेस्ट पार्ट है ये ब्रेन का। क्लियर है? ठीक है। अब अगर आपको ध्यान हो तो मैंने बताया था कि जैसे मान लो अगर ये सेरेब्रम है, ये प्रमस्तिष्क है, तो इसका एक पार्ट क्या है, मेमोरी को स्टोर भी करता है। देखो अगर आप लोगों से पूछा जाए मेमोरी का फॉर्मेशन कहां पर होता है, दोस्तों मेमोरी का जो फॉर्मेशन होता है ना वो होता है आप लोगों का फ्रंटल लोब में और कुछ आपका इधर। लेकिन मेमोरी जो स्टोर होती है, जो संग्रहित होती है, वो इस वाले पार्ट में होता है। तो दोस्तों इस वाले पार्ट को आप लोग क्या बोलते हैं, इस वाले पार्ट को आप लोग बोलते हैं, अरे हिप्पोकैम्पस या दोस्तों फिफ्थ लोब। एक चीज ध्यान रखिए, मैं फिर से बताता हूं दोस्तों, सेरेब्रम का एक पार्ट है जहां पर मेमोरी क्या होती है, स्टोर रहती है, जो याददाश्त होती है वो संग्रहित रहती है। दोस्तों ये जो आपका पार्ट है ना, ये बिल्कुल हिप्पोकैम्पस की जैसे दिखता है। हिप्पोकैम्पस जानते हो, समुद्र में पाया जाता है आपका दरियाई घोड़ा, क्लियर है? तो दोस्तों जैसे इसकी आकृति है वैसे ही इसकी भी आकृति है, आपके सेरेब्रम के इस पार्ट की आकृति भी ऐसी है, इसीलिए हमने इसका नाम क्या दे दिया, हिप्पोकैम्पस दे दिया। दोस्तों एक चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, इसको हम लोग जो हिप्पोकैम्पस है ना, इसको एक नाम से और जानते हैं। इसका काम क्या है सर, ये मेमोरी स्टोर कर रहा है, इसीलिए हम लोग इसको हार्ड डिस्क ऑफ ब्रेन के नाम से भी जानते हैं, हार्ड डिस्क ऑफ ब्रेन, ठीक है, मस्तिष्क की हार्ड डिस्क के नाम से भी इसको जाना जाता है, ठीक है। सर जी एक एसएससी जीडी का सवाल है, आप कहीं हो तो मैं पूछ लूं, डांटोगे तो सही। ये बच्चा दोस्तों इतनी देर से एक ही कमेंट कर रहा है, हंसराज मीणा जी, ठीक है। तो पहले मैं डांटूंगा नहीं, पहले तो मैं आपको ब्लॉक करूंगा, है ना। मैं देख रहा था शांत हो जाए, शांत हो जाए, शांत हो जाए, शांत हो जाए, खुद का नुकसान करा रहे हो इतनी देर से। पूछ लो, अच्छी बात है पूछ लोगे तो, लेकिन इस पूरे चक्कर में एक ही कमेंट करते जा रहे हो आप, पढ़ाई नहीं कर रहे हो। सर पूछ लूं क्या, सर पूछ लूं क्या, इतनी देर में तो कमेंट करते थे। चले आगे, चले आगे, आ जाओ। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं दोस्तों, फोर ब्रेन में तीन पार्ट होते हैं। मैंने किस किस के बारे में बता दिया सर, आपने थैलेमस के बारे में बता दिया और सेरेब्रम यानी प्रमस्तिष्क के बारे में बता दिया। अब दोस्तों अगला पार्ट या तीसरा पार्ट जो है वो है हाइपोथैलेमस। यहां पर आप लोग ये देख रहे हो, मैंने ये एरो से एक इशारा करा है, यहां पर होता है आप लोगों का हाइपोथैलेमस, ये आपके फोर ब्रेन का ही पार्ट है। सर हाइपोथैलेमस का काम क्या है दोस्तों, इसके दो मेन काम है। पहला क्या है, हमारी बॉडी के टेम्परेचर को कंट्रोल करना। क्या आपको पता है हमारी बॉडी का टेम्परेचर कंट्रोल रहता है? हमारी बॉडी का नॉर्मल टेम्परेचर कितना है, 37 डिग्री सेल्सियस या 98.6 फ़ारेनहाइट। अब दोस्तों आप लोग कहीं पर भी जाओ, अमेरिका में जाओ आप लोग, है ना, मुंबई जाओ, गोवा जाओ, आपका अगर मान लो बुखार वगैरह हो गया वो अलग चीज है, आपको बीमारी हो गई, वरना नॉर्मली क्या आपका टेम्परेचर इतना ही रहता है क्या? तो ये टेम्परेचर मेंटेन कौन करता है, ये आपका हाइपोथैलेमस करता है। पहली बात क्लियर है क्या? ठीक है। चलिए दोस्तों दूसरी बात हम लोग बात करते हैं, आपको पता है हमको अलग-अलग प्रकार के इमोशन फील होते हैं, अलग-अलग प्रकार की फीलिंग आती है हमको, जैसे दुख की, दर्द की, प्यार की, गुस्से की। जैसे आपको भूख की फीलिंग जब लगती है तभी तो हम लोग खाना खाते हो, भूख प्यास, समझ पा रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं?
बात समझना चाह रहा हूं, तो जितनी भी आपके फीलिंग्स, इमोशंस है, ये किसके द्वारा कंट्रोल होते हैं? आपके हाइपोथैलेमस के द्वारा कंट्रोल होते हैं। क्लियर? तो आप लोग बोलोगे इसके दो काम क्या हो गया? पहला काम तो क्या हो गया sir? It control body temperature, ये शरीर का जो तापमान है वो कंट्रोल करता है। कुल मिला के बॉडी का थर्मोमीटर इसको बोल सकते हैं। एक्चुअली थर्मोमीटर टेम्परेचर को मेजर करता है, ठीक है, लेकिन फिर भी हम लोग इसको नाम दे दिया कोई टेम्परेचर से संबंधित है ना, इसलिए हम लोग इसको थर्मोमीटर ऑफ बॉडी भी बोल सकते हैं। बाकी दोस्तों उनको जितनी भी अलग-अलग फीलिंग्स आती है, भूख की, प्यास की, हंसी, डर, है ना, गुस्सा, ये सारी जो दर्द, ये सारी जो फीलिंग्स है ये आपके हाइपोथैलेमस के द्वारा कंट्रोल होती है। क्लियर है? बात समझ में आ गई? बिल्कुल सर आ गई। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट हमारे मिड ब्रेन के बारे में। हमारे ब्रेन के तीन पार्ट थे ना, fore brain, mid brain, hind brain. इसमें से सबसे छोटा कौन सा था? मिड ब्रेन। तो आइए इस मिड ब्रेन के बारे में हम लोग बात करते हैं, ठीक है। एक चीज मैं आपको बताऊं, ये जो मिड ब्रेन है होता है ना, इसको हम लोग एक नाम से और जानते हैं। किस नाम से? सिक्स सेंस के नाम से। जैसे कोई बोलता है ना मेरा सिक्स सेंस बहुत काम कर रहा है यार, क्या ये होने वाला है, जो मेरा सिक्स सेंस बोल रहा है, है ना, आपने सुना होगा। तो बेसिकली आपके ब्रेन के इसी पार्ट को हम लोग सिक्स सेंस के नाम से जानते हैं। वैसे टोटल कितने सेंस होते हैं कोई बताएगा क्या? पांच प्रकार के तो सेंस होते हैं। एक तो टच का सेंस, एक स्मेल का सेंस, एक आप लोगों की टेस्ट का सेंस, है ना, पांच प्रकार के तो होते हैं। तो ये एक अलग ही पता नहीं इसको क्या नाम दे दिया, सिक्स सेंस, ठीक है। सर ये क्या करता है मुझे ये बताओ। हमारे पास में टोटल पांच सेंसरी ऑर्गन्स थे, उसमें से तीन को कंट्रोल कौन कर रहा था? थैलेमस कर रहा था। बाकी के जो दो सेंसरी ऑर्गन होते हैं कौन से? एक तो आई और ईयर, दोनों को कंट्रोल कौन करेगा? आपका मिड ब्रेन कंट्रोल करेगा। क्लियर है क्या? तो ये हमारे ब्रेन का सबसे छोटा पार्ट है। अब देखिए दोस्तों एक चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, ये जो मिड ब्रेन है ना, मिड ब्रेन, तो इसका स्ट्रक्चर देखोगे ना आपको है ना, इसमें छोटी छोटी चार बॉलों, ऐसे बॉल जैसी कुछ नजर आएगी, छोटी छोटी चार बॉल नजर आएगी, बॉल जैसा कुछ नजर आएगा। ये देखो एक ये रही, एक ये रही, दिख रही है क्या आपको? दिख रही है क्या? दिख रही है क्या? तो इन्हें आप लोग क्या बोलते हैं? इन्हें आप लोग क्या बोलते हैं? कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना, कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना, ठीक है। अब सर ये क्या करता है देखो, बेसिकली इनमें दोस्तों जो दो पार्ट होते हैं ना, ये दो बॉल होती है, उसको आप लोग बोलते हैं सुपीरियर कॉलिकुली। बेसिकली ये आप लोगों के आई, आई के लिए काम करती है। आई के लिए मतलब ये किसको सेंस करती है? ये आपको किसको सेंस करने में मदद करती है? प्रकाश को, ठीक है। और जो ये आप लोगों की, ओ सॉरी दोस्तों, मैंने ये है ना, आई एम रियली सॉरी, ये डायग्राम है ना थोड़ा सा गलत लगा दिया मैंने, इसको सही कर देता हूं, है ना। आ, देखो चलो कोई बात नहीं, मैं इसको यहां पर लगा देता हूं एरो। ये जो ऊपर की दो है ना, ये होती है आप लोगों की आंख को कंट्रोल करती है, मतलब प्रकाश को सेंस करने में मदद करती है। और नीचे की जो दो होती है ना, वो क्या करती है दोस्तों, साउंड को सेंस करने में मदद करती है, यानी आपके ईयर की मदद करती है। क्लियर है क्या? तो सर मुझे क्या ये दोनों के नाम याद रखने हैं क्या? नहीं। ये सर चार छोटी छोटी बॉलों के नाम याद रखने हैं क्या? नहीं। आप तो बस ये ध्यान रखिएगा जो हमारा मिड ब्रेन है इसका काम क्या है, दो सेंसरी ऑर्गन्स है जिसको ये क्या करता है, कंट्रोल करता है। क्लियर है क्या? चले आगे आ जाओ। ठीक है, हंसराज मीणा जी बोल रहे हैं सर जी सवाल यह था महिला में रजोधर्म की क्रिया कितनी आयु से कितनी आयु तक होती है? हंसराज जी जब हम लोग रिप्रोडक्शन वाला चैप्टर पढ़ेंगे ना, वहां पर ये सारी चीजें डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है, चले आगे आ जाओ। चलिए अब बात आती है दोस्तों हमारे हिंड ब्रेन की। देखो दोस्तों जो हमारा हिंड ब्रेन होता है पश्चिम मस्तिष्क, उसके तीन पार्ट होते हैं। बताओ जल्दी से, नाम याद है क्या? बताओ कौन बताएगा? एक आपका था सेरिबिलम यानी अनुमस्तिष्क, एक था पॉन्स, एक था मेडुला। याद है क्या? ये भूल गए? देखो तो इसके तीन पार्ट है आप लोगों के। एक तो हो जाएगा सेरिबिलम जिसको आप लोग हिंदी में बोलते हैं अनुमस्तिष्क, एक होता है आप लोगों का मेडुला और एक आप लोगों का हो जाता है पॉन्स। क्लियर है? क्लियर है क्या? मैं आपको अगर लोकेशन बताऊं, आपका ब्रेन का जो सबसे पीछे वाला पार्ट है ना, वहां उसके तीन पार्ट हो गए। एक तो सेरेब्रम हो गया, एक पॉन्स हो गया और एक आपका मेडुला हो गया। दोस्तों यहां से एक चीज आप एक क्वेश्चन बना सकते हो क्या? अगर मैं आपको बोलूं कि ये डायग्राम देखो और एक क्वेश्चन बनाओ, एग्जामिनर क्या एक क्वेश्चन पूछ सकता है? इससे ध्यान से देखो, बताओ इससे कोई जानकारी मिल रही है क्या इस डायग्राम से? बताओ सर जी टेक्नीशियन में साइंस का जो 40 मार्क्स का थ्योरी रहेगा या न्यूमेरिकल भी रहेगा? दोनों आएंगे दोस्तों, न्यूमेरिकल भी क्वेश्चन भी। बताओ बताओ। देखो मैंने आपको बताया था कि जो हमारा ब्रेन है ना, ब्रेन, ये रहा ब्रेन, ये रहा हमारा मस्तिष्क, बताया था क्या मैंने? ब्रेन के पीछे एक मोटी सी नस निकलती है, ब्रेन के पीछे से मोटी सी एक नस निकलती है जिसे आप लोग बोलते हो स्पाइनल कॉर्ड यानी मेरुरज्जु। तो अगर आपसे मैं पूछूं कि जो स्पाइनल कॉर्ड होती है ना, वो ब्रेन के कौन से पार्ट से कनेक्ट होती है, बताओ। सर गुड आफ्टरनून, आपकी क्लास रिकॉर्ड ले रहा हूं, बहुत ही बढ़िया, thank you so much. Okay Yash ji बहुत बहुत धन्यवाद। बताओ ये जो आपकी स्पाइनल कॉर्ड है ना, जो मेरुरज्जु है, वो ब्रेन के कौन से पार्ट से कनेक्ट होती है? तो दोस्तों ये जो आप लोगों का ब्रेन का मेडुला है ना, देखो मेडुला से ही कनेक्ट है। तो स्पाइनल आप लोगों से कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि स्पाइनल कॉर्ड इमर्जेज फ्रॉम, मेरुरज्जु मस्तिष्क के किस भाग से निकलती है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? मेडुला हो जाएगा। क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? क्लियर? चले आगे।
पुटटरी ग्लैंड क्या है? मंजीश यादव जी, इससे ये क्वेश्चन बनेगा एग्जाम में, पुटटरी ग्लैंड क्या है? <laughs> मैं आपको यहां पर एक डायग्राम दिया हुआ है, मैं आपको ये पूछ रहा हूं, ये डायग्राम देख के आपसे क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है बताओ, इससे क्या आपको जानकारी मिल रही है? पुटटरी ग्लैंड क्या है, कहां लिखा हुआ है इसमें पिट्यूटरी ग्लैंड के बारे में बताओ। क्लियर है? चले आगे, आ जाओ। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं कि सर ये जो तीन आपने काम बताए, इन तीनों के क्या फंक्शन है सर, एक ही चीज में बताओ मेरे को तो। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज बात करता हूं, मेडुला की बात करते हैं। कोई बताना चाहेगा मेडुला का काम क्या है? दोस्तों मेडुला क्या करता है, जितनी भी इनवॉलेंट्रीज एक्टिविटीज होती है ना, इनवॉलेंट्रीज एक्टिविटी का मतलब क्या है, हमारी बॉडी में होने वाली जितनी भी अनैच्छिक गतिविधि है, अनैच्छिक गतिविधि का मतलब क्या है, जिसपे हमारा कंट्रोल नहीं है। दोस्तों आपका हार्ट क्या करता है, धक धक करता है ना, तो मैं बोलूं उसको जरा तेज करवा के बताओ तो क्या ये आपके हाथ में है क्या? नहीं। तो हार्ट बीट को बढ़ाना या कम करना आपके हाथ में नहीं है, तो हार्ट बीट भी एक इनवॉलेंट्री एक्टिविटी, एक अनैच्छिक गतिविधि है। दोस्तों आप मुझे बताओ, छींक आना क्या ये आपके हाथ में है क्या? नहीं सर, ये भी इनवॉलेंट्री एक्टिविटी है। दोस्तों आपने भोजन खाया, भोजन अंदर चला गया, मैं आपको बोलूं उसका जल्दी जल्दी पाचन करवाओ, क्या ये आपके हाथ में है क्या? नहीं। दोस्तों जितनी भी इनवॉलेंट्री एक्टिविटी है वो किसके द्वारा कंट्रोल होती है? मेडुला के द्वारा कंट्रोल होती है। क्लियर है क्या? सर जी आप मेरी बातों का जवाब दोगे क्या? आप पूछो मन्नू कुमार जी, पूछो। ठीक है, समझ में आ गई बात को। ब्रेन स्टेम के भी आगे पढ़ेंगे ना, देखो आप बिल्कुल निश्चिंत रहो, मैं जो पढ़ा रहा हूं वैसे पढ़ो, हर आपका टॉपिक कवर होगा। जैसे एक बच्चा बीच में पूछ रहा है ब्रेन स्टेम क्या है, चलो दोस्तों इसको तो छोड़ देते हैं, सीधे ब्रेन स्टेम पे आते हैं, है ना। पहले ये पढ़ा दूं दोस्तों, पहले ये पढ़ा दूं ब्रेन स्टेम, उसको छोड़ दे अपन, बताओ, क्योंकि आपको शायद सही वो पता है सीक्वेंस, क्योंकि तभी आप मेरे को बीच बीच में बोलते हो, क्योंकि अगर आपको मेरा सीक्वेंस सही लगता तो आपको विश्वास होता कि हाँ यार सर पढ़ा रहे हैं, एक सही सीक्वेंस में पढ़ा रहे हैं, और जो भी इस चैप्टर में जितने भी कॉन्सेप्ट आते हैं सर सब करवाएंगे, लेकिन मेरे को लगता है आपको उतना तो वो है नहीं। ठीक है, ये देखो ये ब्रेन स्टेम जो है पहले ये करा दूं, उसको छोड़ दे। तो प्लीज दोस्तों, आप इतने प्यारे प्यारे दोस्तों, आप ऐसे परेशान क्यों रहते हो आप, हैं? आ जाओ। तो I hope आपको मेडुला का फंक्शन समझ में आया होगा। नेक्स्ट बात है दोस्तों, सेरेब्रम क्या करता है? दोस्तों सेरेब्रम क्या करता है, हमारे मसल्स की मूवमेंट को कंट्रोल करता है, हमारी मांसपेशियां जो है ना उसको कंट्रोल करता है। जैसे आप लोग मुझे एक चीज बताइए, मन्नू कुमार जी बोल रहा है सर स्क्रीनशॉट का ऑप्शन ऑन कर दो, नहीं होगा, हो गए कुछ?
स्क्रीनशॉट ऑन करते रहे। आज तक स्टार्टिंग से तुम्हारा स्क्रीनशॉट का ऑप्शन यूट्यूब पे ऑन था, सब में था, क्या बहादुरी कर ली? कुछ होती कि स्क्रीनशॉट से बहादुरी? अगर आपने स्क्रीनशॉट ले लिया उससे दिमाग में चला जाता है कि सीधे? पढ़ाई पे ध्यान दो, इधर स्क्रीनशॉट ऑन कर दो, ये कलर लाल कर दो, पीला कर दो, ठीक है। अच्छा देखो दोस्तों, मैं आपको क्या बोलना चाह रहा हूं, हाँ जैसे आप लोग चीज मुझे बताइए, आप लोग है ना कोई भी सामान उठा रहे हैं तो आपके हाथ की जो मसल्स है, है ना, आपके हाथ के जो मसल्स है वो उसमें इंपॉर्टेंट है या नहीं है? अगर आपकी मसल्स ही काम नहीं करेगी तो आप कोई सामान को उठा पाओगे क्या? नहीं। दोस्तों आप लोग अगर ढंग से सीधा खड़ा हो पा रहे हो तो आपकी पैर की जो मसल्स है उसमें कितनी इंपॉर्टेंट है। अगर पैर की मसल्स में प्रॉपर आप लोगों का, अ, कंट्रोल नहीं रहेगा तो आप लोग दोस्तों खड़े नहीं रह पाओगे, गिर पाओगे, है ना। तो अगर मैं आपको बोलूं कि सेरिबेलम क्या करता है, मसल्स के मूवमेंट को कंट्रोल करता है। या फिर मैं आप लोगों को एक चीज और बता दूं क्या, अ, अगर एग्जाम में पूछा जाए हमारी बॉडी के पोस्चर को कौन कंट्रोल करता है, हमारी बॉडी को बैलेंस करने का काम कौन करता है, संतुलित है ना। बैलेंस का मतलब आप सही तरीके से खड़े क्यों रह पाते हो, सेरेब्रम की वजह से ही रह पाते हो, ठीक है। तो आइए एक एक को हम लोग समझते हैं। सबसे पहले दोस्तों सेरेब्रम के बारे में। दोस्तों ये आपका पोस्चर और बैलेंस कंट्रोल करता है, ठीक है, क्योंकि अगर आपकी मसल्स ढंग से काम नहीं करेगी तो आप ढंग से खड़े भी नहीं रह पाओगे, आपका पोस्चर सही नहीं रहेगा, ठीक है, आपका बैलेंस भी सही नहीं रहेगा, आप लोग दोस्तों गिरने के चांसेस रहेंगे, क्योंकि आप लोगों को खड़े होने के लिए आपकी मसल्स प्रॉपरली कार्य करनी चाहिए, ठीक है। क्लियर है क्या? चले चलिए नेक्स्ट चीज है, आप चीज मुझे बताओ दोस्तों, जितने भी वॉलेंट्री एक्शन है, जितने भी स्वैच्छिक क्रिया है, वॉलेंट्री एक्शन किसको बोलोगे? जो आपके द्वारा होती है, जिस पे आपका कंट्रोल है। जैसे मैं आपको बोलूं दोस्तों, आप लोग इस रिमोट को उठाओ, तो क्या आप लोग इसको उठा पाओगे क्या अपनी इच्छा से? बिल्कुल उठा पाओगे, ठीक है, बिल्कुल उठा पाओगे। तो उठाने के लिए क्या आपको हाथ की मसल्स ढंग से काम करनी चाहिए क्या? तो मैं कहीं ना कहीं बोल सकता हूं आपकी जो वॉलेंट्रीज एक्टिविटीज है, जो ऐच्छिक क्रिया है, जो आपकी इच्छा के अनुसार हो रही है दोस्तों, उसमें क्या सेरेबिलम का योगदान है क्या? बिल्कुल है सर। प्राइवेट जॉब करते हुए लाइव क्लास करता हूं। कहां करते हो आप लाइव क्लास महबूब आलम जी? प-, पिछले पांच मिनट से आप कमेंट कर रहे हो सर प्राइवेट जॉब करते हुए लाइव क्लास करता हूं, कहां करते हो? ये कर रहे हो, ये इसको थोड़ी बोलते हैं, ये तो आके मजे ले रहे हो आप। तो क्या बहादुरी कर ली? सिलेक्शन लेना है तो लेना करना पड़ेगा। आप क्या चाहते हो मैं इधर आपको बुला के इधर माला पहना के कुछ गिफ्ट विफ्ट दूं क्या? आ जाओ। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों मेडुला। देखो मेडुला क्या करता है, जितने भी अनैच्छिक क्रियाएं होती है।
जितनी भी इनवॉलेंट्रीज एक्शन होते हैं उसको कंट्रोल कौन करता है? आप लोगों का मेडुला करता है, ठीक है। जैसे दोस्तों मैं आपको बोलूं यार आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल करो, या आपके हाथ में है क्या? नहीं। अगर वॉमिटिंग वगैरह आ रही है या आपके हाथ में है क्या? नहीं। आपके मुंह में कितना सलाइवा बन रहा है, कितना लार बन रहा है, ये आपके हाथ में है क्या कि ज्यादा बना लो कम बना लो? नहीं, यानी सलाइवेशन भी आपके हाथ में नहीं है। तो जितनी भी इनवॉलेंट्रीज एक्टिविटीज होती है ये आपकी मेडुला के द्वारा कंट्रोल होती है। क्लियर है क्या? चलिए दोस्तों नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं पॉन्स की, ठीक है। पॉन्स क्या करता है, देखो ध्यान से आप लोग समझो, ठीक है। आ, ये भी कुछ आपकी इनवॉलेंट्रीज एक्शन, रेस्पिरेशन, लेकिन उतना योगदान नहीं इनवॉलेंट्रीज एक्टिविटी में जितना इसका है। तो सर ये पॉन्स करता क्या, आप तो मुझे बताओ। चलो मैं आपको एक बहुत वो बताता हूं, पॉन्स का एक काम एक लाइन में एक अक्षर में, इसको तो आप लोग भूलो, ठीक है। देखो पॉन्स क्या करता है, मुझे एक चीज बताओ। जैसे मान लो हमारी बॉडी के अलग-अलग पार्ट से ब्रेन तक सिग्नल जाता है। मान लो कोई ऐसा काम आया जो सेरेब्रम का काम है, या मान लो कोई मेडुला का काम है, या मान लो कोई किसका काम है, कोई किसका काम है। तो पॉन्स क्या करता है बेसिकली ब्रेन और बाकी के जो पार्ट्स है, बाकी के जो ऑर्गन्स है ना, उसके बीच में क्या करता है, कोऑर्डिनेशन का काम करता है। जैसे मान लो बाकी किसी ऑर्गन से कुछ मैसेज आया, अभी पॉन्स देखेगा ये ब्रेन के किस पार्ट का काम है, सेरेब्रम का है, थैलेमस का है, हाइपोथैलेमस का है, तो उसके पास में भेज देगा। समझ में आ रहा है? तो पॉन्स क्या कर रहा है, कोऑर्डिनेशन का कार्य कर रहा है, कोऑर्डिनेशन का कार्य कर रहा है, एक ब्रिज का काम कर रहा है, एक पुल का काम कर रहा है। समझ में आ गई क्या? आ गई बात समझ में? ठीक है, आ जाओ आ जाओ, चलो एक एक को समझते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं दोस्तों मेडुला के बारे में, जिसका पूरा नाम मेडुला ऑब्लोंगेटा भी है। यहां पर अगर आपको ग्रीन कलर का कुछ नजर आ रहा होगा तो दोस्तों यही आपका क्या है, मेडुला ऑब्लोंगेटा है। क्या बताया मैंने मेडुला के बारे में दोस्तों? जो इनवॉलेंट्रीज एक्टिविटीज होती है, इनवॉलेंट्रीज एक्शंस होते हैं ना, उसको कंट्रोल कौन करता है, मेडुला करता है। दोस्तों हमारी बॉडी में कुछ इनवॉलेंट्रीज एक्टिविटी ऐसी है जो अगर नहीं होना तो हमारी डेथ हो जाएगी। आप लोग सोच रहे हो कि सर हमारा इन पे कंट्रोल तो है नहीं, तो बंद हो जाए तो ही बढ़िया है। अब आप लोग मुझे एक चीज बताओ, अगर आपका दिल धड़कना बंद कर दे तो दिक्कत हो जाएगी क्या? अरे होगी नहीं होगी? हो जाएगी ना। तो सर ये वाली इनवॉलेंट्री एक्टिविटी बहुत ज्यादा वाइटल है, बहुत ज्यादा जरूरी है सर। अगर ये नहीं हुई तो हमारी डेथ हो जाएगी। जबकि जैसे मान लो कुछ इनवॉलेंट्री एक्टिविटी ऐसी है जो आपके नहीं भी हो तो कोई दिक्कत नहीं है। जैसे मान लो आपके कहीं पर खुजली हो रही है, अब नहीं भी हो तो ऐसे थोड़ी हमारी डेथ हो जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों इनवॉलेंट्री एक्टिविटीज दो प्रकार की होती है, एक तो वाइटल, वाइटल का मतलब क्या है, अगर इनकी एब्सेंस हुई, यानी अगर ये वाली क्रियाएं नहीं हुई तो हमारी डेथ हो जाएगी। और कुछ होती है एसेसरीज, मतलब अगर इनकी स्टॉपिंग भी हो जाए, ये रुक भी जाए, इट डज नॉट मीन कि हमारी डेथ हो जाएगी। तो दोस्तों चाहे ये वाली हो चाहे ये वाली हो, दोनों के लिए ही आप लोगों का, दोनों को ही कंट्रोल कौन करता है, मेडुला ऑब्लांगेटा करता है। जैसे रेस्पिरेशन, क्या ये आपके हाथ में है क्या कि किसी कोशिका के पास में ऑक्सीजन जाना, कार्बन डाइऑक्साइड निकलना आपके हाथ में नहीं है, यानी इनवॉलेंट्री एक्टिविटी है। लेकिन अगर ये नहीं हुआ तो हमारी डेथ हो जाएगी ना, तो ये बहुत ही ज्यादा वाइटल है। तो चाहे वाइटल हो, जरूरी वाली हो या बिना जरूरी वाली हो, दोनों को ही कंट्रोल कौन करता है, मेडुला ऑब्लांगेटा करता है, है ना। एग्जाम्पल बताओ इसके, रेस्पिरेशन हो गया, ब्लड का सर्कुलेशन हो गया, डाइजेशन हो गया, एक्सक्रीशन हो गया, हार्ट बीटिंग हो गया, सलाइवेशन, ये सारे के सारे इनवॉलेंट्री एक्टिविटी है। उबासी आना ये भी इनवॉलेंट्री एक्टिविटी है, छींकना ये भी इनवॉलेंट्री एक्टिविटी है, है ना, खांसी ये भी इनवॉलेंट्री एक्टिविटी है, खर्राटे, हिचकी, आंखों का झपकना, ये सारी की सारी आपकी क्या है, इनवॉलेंट्री एक्टिविटी है। क्लियर सर, आपका क्लास एनर्जी देता है, बहुत अच्छी बात है, थैंक यू सो मच। चलिए चलो अब आगे हम लोग बात करते हैं हिंड ब्रेन का अगला पार्ट, पॉन्स। मैंने आपको क्या बताया, पॉन्स बेसिकली किसका काम कर रहा है, एक ब्रिज का काम कर रहा है। कैसे ब्रिज का काम कर रहा है, देखो ये जो पॉन्स है ना, देखो मेरी बात समझो, the signal reach the brain from the body through the pons. अगर आपकी बॉडी के अलग-अलग पार्ट से कोई सिग्नल आ रहे हैं तो उस सिग्नल को ब्रेन के अलग-अलग पार्ट में भेजने का काम किसका है, पॉन्स का है। पॉन्स बेसिकली कोऑर्डिनेशन का काम कर रहा है, बहुत बढ़िया। सर ये पॉन्स आपका कुछ और काम भी करता है कि बिल्कुल दोस्तों जो आपकी स्लीप साइकिल होती है ना उसमें भी हेल्प करता ही है, रात को सोना जगना सोना जगना सोना जगना, ठीक है। और दोस्तों जो रिदम ऑफ ब्रीदिंग होता है ना, सांस लेना सांस छोड़ना सांस लेना सांस छोड़ना, इसमें भी आप लोगों का दोस्तों पॉन्स का इंपॉर्टेंट योगदान है। समझ में आ गया आप लोगों का, समझ में आ गया क्या? चलो आ जाओ नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, मैंने बता ही दिया ये आपका बॉडी और माइंड के बीच में कोऑर्डिनेशन का क्या करता है, कार्य करता है। आ जाओ चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं किसकी, सेरिबिलम की, अनुमस्तिष्क की। दोस्तों क्या ये आपको ग्रीन कलर का दिख रहा है क्या? ये आपका सेरिबिलम है, ये आपका क्या है, अनुमस्तिष्क है। दोस्तों सेरिबिलम को एक चीज ध्यान रखो, इसको हम लोग लिटिल ब्रेन के नाम से भी जानते हैं, छोटा दिमाग के नाम से भी जानते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर दोस्तों एक्चुअली में ब्रेन का ये पार्ट है छोटा लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, मान लो पूरा का पूरा दिमाग ही ये है, तो इसीलिए हम लोग इसको लिटिल ब्रेन यानी छोटे दिमाग के बारे में जानते हैं। दोस्तों मुझे एक चीज बताओ, क्या आपने एक मूवी देखी कि क्रांतिवीर नाना पाटेकर साहब की?
क्या आपने एक मूवी देखी है क्या नाना पाटेकर साहब की, क्रांतिवीर? तो उसमें वो बोलते हैं इधर मत मारा कर, इधर छोटा मगज होता है, अगर इधर चोट लग गई तो आदमी मर सकता है। तो बेसिकली छोटा मगज वो किसको बोल रहे हैं? सेरिबिलम को बोल रहे हैं। और दोस्तों ये हमारी लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर इसमें कोई दिक्कत हो गई हम जीवित ही नहीं रह सकते, इसीलिए हम लोग इसको ट्री ऑफ लाइफ, जीवन का पेड़, जीवन का वृक्ष बोलते हैं। अब क्यों बोलते हैं ये कौन मुझे बताएगा, कारण क्या है? प्यारे दोस्तों ध्यान से समझो। देखो आपका सेरिबिलम कर क्या रहा था सर? हमारी जो मसल्स है ना, मांसपेशियाँ, उसके मूवमेंट को कंट्रोल कौन कर रहा था सर? हमारा सेरिबिलम कर रहा था। दोस्तों आप में से कितने ऐसे बच्चे हैं जो पूरी केमिस्ट्री कर चुके हैं, बताओ जल्दी से। पूरी केमिस्ट्री कर चुके हैं बताओ। आप में से कितने ऐसे बच्चे हैं जो पूरी केमिस्ट्री पढ़ चुके हैं, रसायन विज्ञान? और आप में से कितने ऐसे बच्चे हैं जो Biology के भी जितने चैप्टर हुए हैं वो कर चुके हैं? और कितने ऐसे बच्चे हैं कि सर नहीं अभी तो मैंने केमिस्ट्री के ये बाकी है, ये बाकी है, बताओ ईमानदारी से बताओ। देखो जो भी है, हो सकता है किसी ने भी कम नहीं करा हुआ हो। दोस्तों मैं आपको बोल रहा हूं देखो प्लीज है ना, सिलेबस जल्दी जल्दी करना, मैंने तो करवा दिए हैं, तो प्लीज आप लोग है ना जैसे जैसे मैं पढ़ा रहा हूं ना मैं वैसे वैसे आप लोग पढ़ते जाइए। आप ये मत सोचिए कि सर मेरे पास में रिकॉर्डेड रहेंगे मैं बाद में देख लूँगा, नहीं दोस्तों दिक्कत हो जाएगी यार, दिक्कत हो जाएगी। आपको साथ के साथ आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा, साथ के साथ आप लोगों को करना पड़ेगा, है ना, प्लीज है ना, तो वो छोड़ो मत। अगर आपके छोटे हुए ना उसको करो यार। मैं वैसे ही आपको डेली एक क्लास ले रहा हूं, आप तो दिन में तीन तीन घंटे पढ़ाई करो, मतलब पुरानी मान लो तीन क्लास देख लो, चार क्लास देख लो, लेकिन करो आप इसको छोड़ो मत, वरना दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि आपको रिवीजन भी करना है, बहुत सारी चीजें करनी है। आ जाओ। अब देखो हमारा जो सेरिबिलम है वो क्या करता है सर, हमारी मसल्स को कंट्रोल करता है। दोस्तों क्या आपको पता है हमारा जो हार्ट है ना वो एक मस्कुलर ऑर्गन है। मस्कुलर ऑर्गन का मतलब है सर ये मसल्स का बना हुआ है, इसमें कोई हड्डी वगैरह नहीं है, केवल मसल्स का बना हुआ है सर, ये मांसपेशियों का बना हुआ है। तो अगर आप लोगों का सेरिबिलम ढंग से काम नहीं करेगा तो क्या आप लोगों का हार्ट ढंग से काम कर पाएगा? क्या ढंग से कर पाएगा? क्या नहीं कर पाएगा। और दोस्तों हार्ट अगर ढंग से काम नहीं करेगा तो हार्ट का काम है ब्लड को पंप करना, ब्लड को हर अंग तक पहुंचाना, क्योंकि इस ब्लड के माध्यम से ही भोजन, ऑक्सीजन आपके हर अंग तक पहुँचता है। तो अगर वो पहुंचेगा नहीं तो हमारी क्या हो जाएगी, डेथ हो जाएगी। क्लियर है क्या, समझ में आ गया क्या? तो आप लोग ध्यान रखिएगा, इसीलिए हम लोग इसको ट्री ऑफ लाइफ बोल रहे हैं। दोस्तों आप लोग मुझे बताइए, जो व्यक्ति अल्कोहल का कंजम्पशन करता है, क्या दोस्तों ब्रेन पे कुछ प्रभाव पड़ता है क्या? बिल्कुल पड़ता है, तभी तो उल्टी सीधी बातें करता है। गाड़ी तेरा भाई चलाएगा, वो मेरी है, है? तो ब्रेन पे प्रभाव पड़ रहा है तभी तो उल्टी सीधी बातें कर रहे हो। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए अल्कोहल के कंजम्पशन से ब्रेन के किस पार्ट पे सबसे अधिक प्रभाव पड़ता है दोस्तों, सेरिबिलम पे पड़ता है। तो सेरिबिलम ढंग से काम नहीं कर पाएगा तो आपका मसल्स भी ढंग से काम नहीं कर पाएगी, इसलिए तो ऐसे चलते उल्टा सीधा चला ही नहीं जाता। देखा होगा आपने मूवी वगैरह में, ठीक है दोस्तों। टंग, जीभ किसकी बनी हुई है? ये भी तो मसल्स की बनी हुई है, मांसपेशियों की। तो ढंग से बोल, भाई समझ, भाई तू समझ ही ना मैं बात यार, तू मैं बात ही नहीं समझ रहा है ना। तो ये सब इसी की वजह से होता है, ठीक है। तो आप लोग एक चीज ध्यान रखेंगे। फंक्शन तो मैंने पहले आपको फिर से बताता हूं, मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन, मूवमेंट, कोऑर्डिनेशन, मतलब आपकी पूरी बॉडी का बैलेंस, पोस्चर, मसल्स की वर्किंग, ये सब इसी के द्वारा कंट्रोल होती है। जो व्यक्ति शराब पीता है किस पे प्रभाव पड़ता है? अनुमस्तिष्क पे, सेरिबिलम पे। आ गई बात समझ में? आ गई। तो ब्रेन के मैंने आपको जो पार्ट बताए सबको याद हो गए क्या? बताओ। तो ब्रेन के मैंने आप लोगों को ये जितने भी पार्ट है, देखो ये चलते हैं, सारे पार्ट हम लोग पढ़ चुके हैं, तीन इसके, तीन इसके और ये आपका मिड ब्रेन। तो चलिए दोस्तों पहले कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं, फिर हम लोग चलेंगे थोड़ा सा आगे। इसका आंसर आप लोग बताएंगे, बताओ। पुलिस मारता है तो सर यही होता है, बताओ। स्वैच्छिक कार्यों के लिए सुनिश्चितता, मतलब वॉलेंट्री एक्शन जो आपके कंट्रोल में है, जैसे हाथ उठा, ये पानी पीना वगैरह सब आपके वो है ना, बॉडी का कोऑर्डिनेशन और बैलेंस, इसके लिए कौन रेस्पॉन्सिबल है? सेरिबिलम रेस्पॉन्सिबल है, अनुमस्तिष्क। क्योंकि दोस्तों बिना अगर कोई आप चीज करना चाहते हो अपनी इच्छा से, कोई आप लोग यहां पर क्रिकेट शॉट मारना चाहते हो तो उसके लिए तो आपकी मसल्स ढंग से काम करनी चाहिए। क्लियर है क्या? Correct answer option number B हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, कौन सा पार्ट ब्रीदिंग को कंट्रोल करता है? दोस्तों ब्रीदिंग भी एक प्रकार की इनवॉलेंट्री एक्टिविटी आपके हाथ में नहीं है, है ना। मतलब ब्रीदिंग का मतलब ये, इसका मतलब है रेस्पिरेशन से, कि मतलब पूरा वो आपके हाथ में नहीं है, वो अंदर जाएगी ऑक्सीजन वरना रोक नहीं सकते उसको आप लोग, ठीक है। तो ये किसके द्वारा होती है? जितनी भी इनवॉलेंट्री एक्टिविटीज होती है ये मेडुला के द्वारा कंट्रोल होती है ना, मेडुला, ठीक है, हिंदी में मज्जा बोलते हैं इसको, ठीक है। आ जाओ, तो ये आपने अभी सीखे होंगे होंगे, दो क्वेश्चन मैंने करवाए भी पूरे कराएंगे, है ना। तो आप लोग देख पा रहे हो, अगर आप अच्छे से समझ रहे हो तो सारे क्वेश्चन आप लोगों के बनेंगे। चलिए दोस्तों हेडिंग डाल लो, ब्रेन स्टेम यानी मस्तिष्क की पूंछ। ये ब्रेन स्टेम क्या है, ध्यान से देखो। जैसे ये वाला क्या है, आपके ब्रेन का मिड पार्ट है, दोस्तों ये क्या है? पॉन्स, जो कि आपके हिंड ब्रेन का पश्चिम मस्तिष्क का एक भाग है, और ये पीछे ये वाला जो पार्ट है वो मेडुला है, ये भी आपका क्या है? हिंड ब्रेन का यानी पश्चिम मस्तिष्क का भाग है। दोस्तों अगर आप लोग इन तीनों को मिलाओगे तो ऐसा नहीं लग रहा कि ब्रेन से पूंछ निकल रही है। अगर इन तीनों के मिलाओगे तो ऐसा नहीं लग रहा क्या कि ब्रेन से एक पूंछ निकल रही है? ब्रेन से एक पूंछ निकल रही है, ऐसा नहीं लग रहा क्या? ऐसा नहीं लग रहा क्या कि ब्रेन से एक पूंछ निकल रही है? तो दोस्तों इन्हीं तीनों को मिला के ब्रेन स्टेम यानी मस्तिष्क की पूंछ बोला जाता है। तो ब्रेन स्टेम क्या है दोस्तों? मिड ब्रेन, पॉन्स और medulla oblongata. Mid brain, pons और मेडुला ऑब्लंगेटा, ये तीनों मिलके क्या बनाते हैं? ब्रेन स्टेम बनाते हैं, मस्तिष्क की पूंछ बनाते हैं। क्लियर है क्या? ठीक है। अब दोस्तों कुछ मैं आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दूं ब्रेन के बारे में, हालांकि हमने पहले भी करे थे, कुछ और एक दो इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको बताता हूं, आ जाओ। मैं आपको बताऊं दोस्तों, ब्रेन हमारा है ना फैटीएस्ट ऑर्गन है, मैंने पहले भी बताया था आपको, इसमें ना साठ परसेंट फैट होता है इसमें। क्लियर है? ठीक है। दोस्तों दूसरा आप लोग ध्यान रखिएगा, क्या आप लोग जानते हो क्या फैटी एसिड किसको बोलते हैं, वसीय अम्ल किसको बोलते हैं, आप जानते हो क्या? अरे सर कितनी बार बताओगे सर। प्यारे दोस्तों जब फैट का डाइजेशन होता है तो आपको क्या मिलता है? फैटी एसिड मिलते हैं, वसीय अम्ल मिलते हैं। तो मैं ये बोल सकता हूं ना, जिस भोजन में फैट है उसमें फैटी एसिड है, वसीय अम्ल है। क्लियर है क्या? क्लियर। तो ब्रेन की दोस्तों मतलब फैट बहुत इंपॉर्टेंट है, किसके लिए? ब्रेन के कार्य करने के लिए। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं ये फैट मतलब है ना, अब देखो प्रोटीन भी अलग-अलग टाइप के होते हैं। आपको लगता हो जैसे कार्बोहाइड्रेट अलग-अलग प्रकार की होती है ना, glucose, fructose, starch, glycogen, cellulose, वैसे ही ध्यान रखिएगा ये फैटी एसिड भी अलग-अलग टाइप के होते हैं। तो ब्रेन के लिए जो फैटी एसिड इंपॉर्टेंट है, जो वसीय अम्ल इंपॉर्टेंट है, वो आपको कहां से मिलेंगे दोस्तों? वो आपको मिलेंगे बादाम से। इसलिए बोला जाता है ना बादाम खाओ दिमाग काम करेगा, अखरोट खाओ, हरी पत्तेदार सब्जियां खाओ, ये क्या है, ये फिश, इनसे क्या होते हैं वो वाले आपके अमीनो एसिड्स मिलते हैं जो ब्रेन के लिए इंपॉर्टेंट है। क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? ठीक है, आ जाओ। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, अगर आप लोगों से पूछा जाए कि ब्रेन ढंग से काम कर रहा है या नहीं कर रहा, ब्रेन से जो इंपल्स निकल रहे हैं, जो मैसेज निकल रहे हैं एक पार्ट से दूसरे पार्ट में, वो प्रॉपर जा रहे नहीं जा रहे, तो ब्रेन की फंक्शन को चेक करने के लिए जो आपका एक, अ, टेस्ट होता है, एक उपकरण होता है, उसका नाम क्या है? इलेक्ट्रॉन, देखो ये इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम, ईईजी बोलते हैं इस टेस्ट को। जैसे ईसीजी सुना है क्या आपने? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम टेस्ट जो होता है ईसीजी, ये तो हार्ट आपका ढंग से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है इसको चेक करने के लिए होता है। सिमिलरली दोस्तों जो ईईजी होती है इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम, ये जो होता है वो आपके ब्रेन को चेक करने के लिए होता है, ब्रेन ढंग से काम कर रहा है या नहीं कर रहा। क्लियर है क्या? तो ये जो टेस्ट होता है ना, ये बेसिकली इससे कौन सी बीमारी का पता लगा सकते हो, मस्तिष्क में कोई ट्यूमर तो नहीं है, शरीर में कोई चोट या कोई दौरे, मिर्गी वगैरह, ये इसके लिए होता है, ठीक है। तो ये तो बेसिक आपकी चीज थी, वो मैंने आपको बता दी एक फैक्ट, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं, अरे दोस्तों मजा आ रहा है नहीं आ रहा यार, बोलते नहीं हो आप, हैं? कोई दिक्कत तो नहीं है, अच्छे से चल रही ना पढ़ाई? कोई दिक्कत कोई चीज चाहिए तो बता देना, मस्त रहा करो आप। सर मैं गरीब हूं, मेरे पास में इतने पैसे नहीं है, मैं कहां से बादाम लेके आऊं, आप कुछ करो ना मेरे लिए। बिल्कुल नवरत्न जी मैं आपके लिए करता हूं, इधर आओ। ये जो तुम सिगरेट फूकते हो ना, जो चाय पीते हो, चाय कितने पीते हो दिन भर? सर सुबह शाम। तो चाय के पैसों की जगह हरी पत्तेदार सब्जी लाओ। जो दोस्तों के साथ घूमते रहते हो ना, ये राजा भाई चले दो चार घंटे डोलते रहते हो, उसकी जगह जाके ट्यूशन पढ़ाओ, जो पैसे आए हरी पत्तेदार सब्जियां लेके आओ, ठीक है। आपके पास सब कुछ है, लेकिन बस वो है, बहुत जनों को लगता है सर ये बादाम महंगी है। देखो बिल्कुल महंगी है, मैं खुद ही नहीं खाता, लेकिन आप मुझे एक छोटी चीज बताओ, बाकी क्या अच्छा खाना तो खा सकते हो ना, हैं? दिन भर सिगरेट फुकवा लो। अब मैं एक बच्चे के लिए नहीं बोल रहा हूं, उन बच्चों के लिए बोल रहा हूं कि जो ये शौक करते हैं, दिन भर चाय पिलवा लो। दोस्तों चाय ये इतना नुकसान करती है जिसकी आप लोग कल्पना भी नहीं कर सकते। बाहर का जो आप लोग खाते हो, चाहे आप लोग बोलते होंगे सर मैं तो दस रुपए का ही खाता हूं, मैं तो बाहर ठेले पे, कोई बात नहीं दोस्तों, दस रुपए का भी जहर है आपका। ये जो तला हुआ ये खाते हो ना, अब मैं इस पे एक वीडियो बनाऊं ना तो आप रियलिटी पहचान जाओगे कि यार ये क्या है, बिल्कुल जहर है ये, ठीक है। चले आगे आ जाओ। चलिए अब हम लोग बात करते हैं हमारे ब्रेन की, हमारे मस्तिष्क की। देखो ये रहा हमारा ब्रेन, ब्रेन के पीछे एक मोटी सी नस निकलती है जिसे आप लोग बोलते हैं स्पाइनल कॉर्ड। यहां पर डायग्राम में आप लोग देख लो, देखो ये रहा आपका ब्रेन जिसको मैं ब्लू कलर से आप लोगों को आउटलाइन कर रहा हूं, है ना, क्लियर है, क्लियर है। अब इससे अगर आप लोग रेड कलर से मैं जो हाईलाइट कर रहा हूं देख रहा हूं, एक मोटी सी ऐसे नस निकल रही है जिसे आप लोग क्या बोलते हैं, स्पाइनल कॉर्ड बोलते हैं, मेरु रज्जु बोलते हैं। दोस्तों ये स्पाइनल कॉर्ड के चारों ओर क्या होती है आपकी, वर्टिब्रल कॉलम होता है, मेरुदंड होता है, जो कि क्या करता है, इस स्पाइनल कॉर्ड को प्रोटेक्शन से बचाता है। क्लियर है क्या? आ जाओ। तो चलिए दोस्तों, ये आज जो आपकी स्पाइनल कॉर्ड होती है ना, ये इसकी संरचना कैसी होती है, है ना, तो ऐसे सिलेंड्रिकल शेप की होती है, ऐसे सिलेंड्रिकल शेप की होती है, है ना, तो सिलेंड्रिकल शेप की होती है, ठीक है। अगर इसकी लंबाई की बात करें दोस्तों, इसकी लंबाई होती है लगभग 45 सेंटीमीटर। क्लियर है क्या? तो देखो ये क्वेश्चन ध्यान रखो, स्पाइनल कॉर्ड कहां से इमर्ज होती है, कहां से निकलती है? तो ब्रेन का जो ये वाला पार्ट है ना, मेडुला, मेडुला से निकलती है। तो ध्यान रखिएगा ये मेडुला से निकलती है, जो मेरुरज्जु होती है ना वो आपके मेडुला से निकलती है। चलिए आ जाओ, अब बात करते हैं कि सर स्पाइनल कॉर्ड का मेन काम क्या है। दोस्तों ये आपके रिफ्लेक्स एक्शन को कंट्रोल करती है। रिफ्लेक्स बोले तो प्रतिवर्ती क्रिया। सर प्रतिवर्ती क्रिया क्या होती है बताओ मुझे। जैसे आप लोग कोई गर्म चीज पे हाथ रखोगे तो क्या तुरंत हाथ हटा लेते हो क्या? या गलती से आपका पैर कहीं पर कांटे पे चल जाए तो तुरंत पैर हटा लेते हो क्या? दोस्तों इसको बोलते हैं रिफ्लेक्स एक्शन, प्रतिवर्ती क्रिया। तो जो प्रतिवर्ती क्रिया होती है वो किसके द्वारा कंट्रोल होती है? अरे ये क्या हो गया, सॉरी, हाँ स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा। समझ में आ गया? रिफ्लेक्स एक्शन जो होती है ना, प्रतिवर्ती क्रिया, वो किसके द्वारा कंट्रोल होती है? स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा होती है। बताओ रिफ्लेक्स एक्शन क्या सा हो जाएगा? जैसे आपने कहीं पर हाथ रखा, बहुत गर्म था, तुरंत हटा लोगे। कहीं पर गलती से आपका पैर किसी कांटे पे लग गया, तुरंत पैर हटा लोगे। क्लियर? तो ये आपके रिफ्लेक्स एक्शन है। क्लियर है दोस्तों? एक चीज मैं आपको बताऊं, एक चीज मैं आपको बताऊं, देखो जैसे है ना किसी की चोट वगैरह लग जाती है ना यार, जैसे मान लो कोई इंजरी हो गई तो उनको कुछ सेंस ही नहीं होता। मेरा एक कजिन है, मैं आपको बताऊं, ठीक है, उनके एक्चुअली में क्या हो गया, ब्रेन में वो हो गई थी, टीबी हो गई थी ब्रेन में, ट्यूमर टाइप का आप मान लो, ठीक है। तो सर्दियों के दिनों में वैसे तो ठंडा पानी डाल लो, गर्म पानी डाल लो, उनको कुछ सेंस ही नहीं होता था, बट फिर भी यार एक वो होता है ना फील यार, हम उनको थोड़ा सा गर्म पानी करके देते थे, हल्का सा नवाया सा, जिससे भाई ठीक है यार, हमको तो ये लगना यार कि भाई बंदा ठंडे पानी से नहीं नहाया, गर्म पानी से नहाया है ना। तो दोस्तों उसको क्या ध्यान नहीं रहा, उसने गीजर कुछ ऑन कर लिया और नहाना स्टार्ट कर दिया। दोस्तों 10 मिनट के अंदर उसकी पूरी बॉडी जल गई, लाल लाल सी हो गई, पूरे घाव से हो गए। तो उसको सेंस नहीं हो रहा है, लेकिन एक्चुअली में तो गर्म पानी है ना, वो त्वचा को यार वो तो डैमेज करेगा ही। तो देखो ये हाल हो गया। तो मैं बता रहा हूं कि यार हमारा जो शरीर है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आप दोस्तों कुछ भी कर लो जीवन में, लेकिन अगर आपका शरीर स्वस्थ है ना, आप इस संसार के सबसे धनी व्यक्ति, बात मेरी बात मानिए, ये आप लोगों को आज नहीं तो 2 साल बाद, 2 साल बाद नहीं तो 20 साल बाद, 20 साल बाद नहीं तो 70 साल बाद आप लोगों को जब तक भी हमारा जीवन है तब तक आपको रियलाइज होती रहेगी कि दोस्तों हमारा स्वास्थ्य कितना इंपॉर्टेंट है, कितना इंपॉर्टेंट है। और देखो हमारी बॉडी क्या एक शानदार मशीन है यार, किडनी क्या खतरनाक तरीके से काम कर रही है, जो स्पाइनल कॉर्ड है क्या शानदार काम कर रहा है, लीवर के अंदर खतरनाक काम कर रहा है, अंदर पूरी मशीनें भरी है मानो आप ये। तो अरे यार ये ऊपर वाले ने जो ये शरीर दिया है ना, खतरनाक ही बनाया, मतलब पता नहीं इसके पीछे क्या वो है, आज तक समझ में नहीं आया, मतलब कैसे बच्चा हो जाता है, कैसे यार, ये बहुत सीरियसली यार है ना। चलो आ जाओ, चले आगे, चले आगे आ जाओ। चलो दोस्तों इसका आंसर बताओ, ये इस बार के ग्रुप डी 2022 में पूछा गया। स्पाइनल कॉर्ड की लोकेशन बताओ, स्पाइनल कॉर्ड आपको कहां पर मिलेगी? तो ये तो पता है आपको ब्रेन से निकलती है, तो ब्रेन का जो सबसे नीचे वाला पार्ट है यहीं से तो निकलेगी स्पाइनल कॉर्ड। तो दोस्तों ऑप्शन हो जाएगा फोर। देखो कितना सिंपल क्वेश्चन पूछा गया, पूछा गया या नहीं पूछा गया? चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं हमारा पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, हमारा परिधि तंत्रिका तंत्र। दोस्तों पेरिफेरल नर्वस सिस्टम क्या होता है, याद है, भूल गए? इसमें हम लोग पढ़ेंगे हमारी सारी, हमारी सारी नर्व्स के बारे में, सारी तंत्रिका के बारे में। आ जाओ, देखो देखो मैंने आपको बताया था, आ, याद है क्या? अरे यार भूल गए, याद है? प्यारे दोस्तों मैंने आपको बताया था कि सर हमारा जो ब्रेन होता है ना और हमारी जो स्पाइनल कॉर्ड होती है, इससे दोस्तों बहुत सारे ऐसे वायर्स निकलते हैं, ऐसे वायर्स निकलते हैं जिसे आप लोग बोलते हैं नर्व्स यानी तंत्रिका। सिमिलरली दोस्तों ब्रेन से भी निकलते हैं, एक यहां पर निकला तो एक यहां पर एक जोड़ा, फिर एक यहां पर निकला तो एक यहां पर, क्योंकि यार आपको मैसेज दोनों जगह भेजना है, आपके लेफ्ट वाले पार्ट में भी भेजना है, राइट वाले पार्ट में भी भेजना है, ठीक है। तो ये एक आप लोगों का निकला, एक इधर, एक इधर, एक इधर। तो ब्रेन से ये जो नर्व्स निकल रही है, तंत्रिका निकल रही है वो, और स्पाइनल कॉर्ड से जो नर्व्स निकल रही है वो, ये सारी के सारी नर्व्स, ये सारी के सारी तंत्रिका मिलके क्या बनाता है, हमारा पेरिफेरल नर्वस सिस्टम बनाता है। तो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम क्या है, तंत्रिकाओं का एक जाल है। क्लियर है क्या दोस्तों? इसमें दो टाइप की नर्व्स आती है, एक तो वो जो हमारे ब्रेन से निकल रही है, हमारे मस्तिष्क से निकल रही है। ब्रेन से जो नर्व्स निकलती है उसका नाम क्या है, क्रेनियल नर्व्स बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं, कपाल तंत्रिका आप लोग इसको बोलते हैं, ठीक है। और दोस्तों स्पाइनल कॉर्ड से जो आपकी नर्व्स निकल रही है उसका क्या होगा नाम, स्पाइनल नर्व्स होगा या आप लोगों का स्पाइनल तंत्रिका होगा। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए स्पाइनल कॉर्ड से टोटल नर्व कितने निकलती है दोस्तों, इकतीस पेयर। पेयर का मतलब क्या है, देखो एक इधर तो एक इधर, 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 तो एक जोड़ा, दो जोड़ा, तीन जोड़ा, चार जोड़ा, फिर पांच जोड़ा, फिर छठा जोड़ा, फिर सातवां जोड़ा, ऐसे टोटल इकतीस पेयर होते हैं। जबकि ब्रेन से जो निकलती है उनकी संख्या कितनी होती है, बारह पेयर होते हैं, बारह पेयर, ठीक है। पेयर ध्यान रखो। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए टोटल तंत्रिका के टोटल तंत्रिकाओं की संख्या बताओ, तो इकतीस प्लस बारह टोटल तियालीस पेयर पाए जाते हैं, तियालीस पेयर, तियालीस जोड़े। क्लियर है क्या, समझ में आ गया क्या? चलिए आगे चलिए। देखो क्रेनियल नर्व्स कौन सी होती है, ये आपको मैं डायग्राम में ये डायग्राम में नहीं दिखेगी, जैसे आपका ब्रेन है ना, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, नीचे आप ब्रेन के नीचे देखो ना, ऐसे निकलती है, देखो ये ऐसे निकलती है, ऐसे निकलती है, ऐसे निकलती है, ब्रेन से निकलती है, अलग अलग ऐसे निकलती है, ठीक है। तो आप तो केवल संख्या ध्यान रखो आप लोग, है ना, ठीक है। स्पाइनल नर्व में क्या होता है दोस्तों, ये जो आपकी स्पाइनल कॉर्ड होती है ना, अंदर मेरु रज्जु होती है, उससे निकलती है, एक इधर, एक इधर, एक इधर, एक इधर, एक इधर, एक इधर, ऐसे करके टोटल इकतीस पेयर निकलती है। क्लियर है क्या? चले आगे चले। तो दोस्तों आज के लिए इतना रखते हैं, बाकी का करेंगे हम लोग कल। तो कल ही अपना चैप्टर भी पूरा हो जाएगा, हमारा बहुत सारा पार्ट भी बचा हुआ है। अभी ये मत सोचो सर हो गया, अभी तो न्यूरॉन्स के बारे में पढ़ना है, तो एक क्लास और लगेगी, एक या दो क्लासेस में। क्लियर है क्या? अरे ठीक है क्या? ठीक है, thank you so much, bye bye, मिलते हैं कल हम लोग, ठीक है।